नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel government Guru 2.0 में। और आज की हम क्लास में पढ़ेंगे ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के बारे में चर्चा करेंगे। पिछली दो क्लासों में हमने चर्चा कर ली है आपके उत्तरी अमेरिका महाद्वीप, उत्तरी अमेरिका और आपके दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप, इन दोनों पे हमने चर्चा कर ली है। इनका मैं जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आई बटन पे दे दूंगा। जिसको भी क्लास अटेंड करनी है Government Guru 2.0 चैनल पे, यूट्यूब चैनल पे आपको क्लासें मिल जाएगी। तो वीडियो मेंस के हिसाब से मैंने बहुत ही अच्छा कवर करवाया है, आप देख लेना, कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। करंट अफेयर आपको अलग से पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के बारे में हम चर्चा करते हैं, तीसरा हमारा कॉन्टिनेंट है ये। तो हम इसमें शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो वीडियो को ताकि और बच्चों को भी इसका लाभ मिल सके, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं हम ऑस्ट्रेलिया के बारे में, परिचय के बारे में चर्चा करते हैं हम कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप विश्व का, देखो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है। ध्यान रखना, सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? हम अंटार्कटिका हम नहीं करके आए, इससे बढ़ के आए हम ऑस्ट्रेलिया करके आए। अंटार्कटिका ध्यान है लोगों को, छोटा महाद्वीप है। यह क्षेत्रफल की दृष्टि से, अंडरस्टूड है बात, क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन से नंबर पे? 7th स्थान पर है, ठीक है। अब नेक्स्ट लिखो, इसके चारों तरफ जल है। चारों तरफ जल होने के कारण, मतलब चारों तरफ महासागर है, अभी दिखाता हूं आपको। जल होने के कारण इसे द्वीपीय महाद्वीप भी कहते हैं। द्वीपीय महाद्वीप क्यों कहते हैं? द्वीपीय महाद्वीप कहते हैं। द्वीपीय महाद्वीप क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके चारों ओर जल है। कोई भी द्वीप है, जल के कोई भी द्वीप है, कोई भी स्थल है, है ना, स्थल के चारों तरफ जल रहता है तो उसे द्वीप कहते हैं, है ना, पता है सबको। और तीन तरफ रहता है तो उसे प्रायद्वीप कहते हैं, ठीक। ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड तथा आसपास के द्वीपों को मिला के, तथा आसपास के द्वीपों को मिलाकर संयुक्त रूप से क्या कहा जाता है? संयुक्त रूप से क्या कहा जाता है? ऑस्ट्रेशिया, ऑस्ट्रेशिया कहा जाता है।
ठीक है, ऑस्ट्रेशिया कहा जाता है। अब देखो, देखो इसको, ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है पूरा, इसके आसपास के द्वीप भी हैं। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में ऑस्ट्रेलिया तो कंट्री ये वाली हो गई है ना, है ना। ये आसपास द्वीप हो गए आपके, ये द्वीप हो गए, ये देखो कितने द्वीप हो गए। ये तो इंडोनेशिया में जावा। ये देखो, ये जो रेखा दिख रही है ना आपको, ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की रेखा है। ये देखो, ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में आता है ये पूरा इधर का इलाका। और ये देखो न्यूजीलैंड ये रहा। आप पॉलिटिकल मैप में दिखाता हूँ आपको। ये देखो, ये जो है ना, इसके इस तरफ वाला जो क्षेत्र है वो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में है। ये ईरियन जाया, पापुआ न्यू गिनी है ना, और मर्सबी इसकी राजधानी है। तो ये सारे जो द्वीप हैं ये आपके ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के अंदर आते हैं। ये न्यूजीलैंड हो गया। तो इन सबको संयुक्त रूप से क्या कहा जाता है? ऑस्ट्रेशिया। और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप भी है और ऑस्ट्रेलिया अलग देश भी है। ध्यान रखना, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में ही ऑस्ट्रेलिया देश है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के अंदर ऑस्ट्रेलिया तो आते ही आता है, साथ में ये छोटे छोटे द्वीप भी आते हैं, साथ में न्यूजीलैंड भी आता है। आगे समझ में? तो ये चीज मैं आपको समझाना चाह रहा था। ठीक, नेक्स्ट लिखते हैं। अब देखो, जैसे मैं इसमें बोला दीपे द्वीप भी कहते हैं, दीपे महाद्वीप कहते हैं। क्यों कहते हैं कि देखो इसके चारों तरफ जल है। इधर तिमोर सागर आ गया, मतलब इंडियन ओशन, हिंद महासागर के अंदर। इधर ये देखो प्रशांत महासागर आ गया, इधर साउदर्न महासागर है, ठीक है, दक्षिण महासागर। अब हम लिखते हैं नेक्स्ट, ठीक है, यह महाद्वीप, हम बात करते हैं इसकी खोज किसने की। यह महाद्वीप पूर्णतः दक्षिणी गोलार्ध में। गोलार्ध क्या होता है ये नहीं पता बच्चों को, मैं बताता हूँ अभी आपको। दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। यह महाद्वीप पूर्णतः दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। इसकी खोज 1770 में किसने की? जेम्स कुक ने। जेम्स कुक ने, ये कौन था? एक नाविक था, सेलर, नाविक ने की। ठीक है। दक्षिण गोलार्ध का मतलब यह है कि जैसे ये हमारी है, ये हो गई आपकी पृथ्वी, मध्य से गुजर रही है आपके इक्वेटर। कल पढ़ा था ना हमने दक्षिण अमेरिका में कहाँ से गुजरती है? ब्राजील से। और कहाँ से गुजरती है? अब कमेंट को बॉक्स में आप करके बताओ, अगर क्लास लिए तो आपने। देखो 0 डिग्री विषुवत रेखा है ना, तो ये ऊपर वाला तो हो गया उत्तरी गोलार्ध, और दक्षिण वाला हो गया दक्षिणी गोलार्ध। तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप इस जगह पे है आपके, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप इस जगह पे है, ठीक है। तो ये दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। समझ में आ गया?
अब देखो ये 0 डिग्री, इसके ऊपर कौन सी है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, जो 23.5 डिग्री है ना, यहाँ से गुजरती है। कौन सी गुजरती है, 23.5 डिग्री साउथ, ये है नॉर्थ, तो इसे बोलते हैं कर्क रेखा, और इसे बोलते हैं आपके मकर रेखा। आगे समझ में? तो आप देखो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के बीचों बीच में से कौन सी रेखा गुजर रही है, मकर रेखा। तो लिखो इसमें मकर रेखा, ब्रैकेट में लिख देना 23.5 डिग्री, 23.5 डिग्री दक्षिणी अक्षांश, मकर रेखा इसके मध्य से गुजरती है, मध्य से गुजरती है। आगे समझ में? चलो नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट लिखो, यह कौन से महासागर में स्थित है? यह हिंद महासागर में स्थित है, हिंद महासागर में स्थित है, है ना। ये देखो, ये जो लाइन जा रही है ना, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, ये है मकर रेखा 23.5 डिग्री, बिल्कुल सेंटर में से जा रही है, लग रहा है ना लगभग सेंटर में से जा रही है। ये हिंद महासागर में, हिंद महासागर, ये पूरा हिंद महासागर, इसलिए इसको हिंद महासागर कहा जाता है, इसमें स्थित है। ठीक, अब देखो इसको, इस महाद्वीप को, मतलब इसको प्यासी भूमि का देश भी कहते हैं, प्यासी भूमि का देश भी कहा जाता है, प्यासी भूमि का देश भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि क्यों कहा जाता है आपको पता है किसी को? मैं बताता हूँ। प्यासी भूमि का देश भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है इस महाद्वीप को? क्योंकि ये देखो इतना बड़ा क्षेत्र है, इतना बड़ा क्षेत्र है, कितना बड़ा क्षेत्र है ना, और यहाँ पे वर्षा होती है बहुत कम, इतने बड़े क्षेत्र में बहुत कम वर्षा होती है, तो यहाँ पे सूखा रहता है मैक्सिमम टाइम, और उस पर यहाँ पे बहुत सारे हम आगे पढ़ेंगे, तो इसलिए इसे प्यासी भूमि का देश कहा जाता है, क्योंकि बहुत बड़े क्षेत्र पर, बहुत बड़े क्षेत्र पर बहुत कम वर्षा होती है। ठीक है, बहुत बड़े क्षेत्र पर बहुत कम वर्षा होती है। अब हम इसकी बात करते हैं भौतिक विशेषता के बारे में। भौतिक विशेषता के बारे में लिखो, great dividing range, great dividing, इसके बारे में लिख लेते हैं, उसके बाद हम मैप में इसकी चर्चा करेंगे। डिवाइडिंग रेंज क्या है? ग्रेट डिवाइडिंग रेंज तो महाद्वीप के पूर्वी भाग में, महाद्वीप के पूर्वी भाग में उच्च भूमि मिलती है। क्या मिलती है? उच्च भूमि, मतलब ऐसी भूमि जो ऊंची है, उच्च भूमि मिलती है। महाद्वीप के पूर्वी भाग में उच्च भूमि मिलती है जो यार्क अंतरीप से, अभी सब समझ में आएगा, जो यार्क अंतरीप से दक्षिण में कहां तक फैली है? तस्मानिया द्वीप तक विस्तृत है, तक विस्तृत है। कौन विस्तृत है? ग्रेट डिवाइडिंग रेंज आपके यार्क अंतरीप से दक्षिण में तस्मानिया द्वीप तक विस्तृत है, है ना। इसे ग्रेट डिवाइडिंग रेंज भी कहा जाता है। ये तो आप समझ में आ ही गया। अब देखो मैं बताता हूँ आपको, ये देखो महाद्वीप है, ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। इसके पूर्व में मतलब ये देखो पूर्व, तो इसमें ये देखो यहाँ से स्टार्ट होती है, यहाँ से स्टार्ट हो गई, ये पूरे पैरेलल चल रही है बिल्कुल पूर्वी भाग के, पूरी लास्ट में आ गया तस्मानिया द्वीप, ठीक है। तो ये पूरे इस क्षेत्र में विस्तृत है। और ये आ गया केप यॉर्क, तो यहाँ से लेके ये लास्ट तक विस्तृत है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, है ना। और इस पे ना माउंट कियोस्को है ना, सर्वोच्च शिखर है इसका। इस जो पर्वतमाला है इसका सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? माउंट कियोस्को, कोशिशको, माउंट कोशिशको इसका सर्वोच्च शिखर है। इसमें लिख दो इसका सर्वोच्च शिखर, शिखर किसका? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सर्वोच्च शिखर है ये मानो आप तो, सर्वोच्च शिखर माउंट कोशियुस्को है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में ना, माउंट कोशियुस्को है। इसकी ऊंचाई लिखो तो लिख लो, बाकी लिखने की जरूरत है नहीं। इसकी ऊंचाई है आपके 2230 मीटर, ठीक है। अब हम बात करेंगे मरुस्थल की। मरुस्थल कौन कौन से मरुस्थल मिलते हैं यहाँ पे, है ना। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में कई मरुस्थल मिलते हैं बहुत सारे। जैसे इसमें नाम लिखे हम तो मेन मेन कौन से हैं? Great Victoria, Great Victoria, Great Sandy, है ना, लिखो इसमें। फिर गिब्सन का मरुस्थल नंबर 4 करके लिखो, सिम्पसन का मरुस्थल, है ना, नंबर 5 लिखो तनामी का मरुस्थल, आदि। ऐसे बहुत सारे मरुस्थल मिलते हैं, है ना। इनमें जो ग्रेट विक्टोरिया का मरुस्थल है ना, ये सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा मरुस्थल है कौन सा? ग्रेट विक्टोरिया का। नाम में देखो ग्रेट है तो ग्रेट तो होगा ही, बड़ा तो होगा ही, है ना। और इस प्रकार अब इसमें ना क्वेश्चन आएगा, जैसे इसमें सारे मरुस्थल बता दिए, ठीक है। देखो आराम आराम से पढ़ना है अपन को। इसमें देखो मरुस्थल बता दिए कि कौन कौन से मरुस्थल हैं। क्वेश्चन कैसे आता है, जैसे हार्ड पेपर हो आरएस के अंदर हो या फिर अपने ग्राम सेवक के अंदर अगर पेपर आएगा ना हार्ड पेपर, तो उसमें ऐसे पूछेगा कि निम्न मरुस्थलों को, पांचों दे देगा और पूछेगा निम्न मरुस्थलों को उत्तर से दक्षिण क्रम में सजाइए। अब उत्तर से दक्षिण क्रम में सजाने के लिए क्या होगा, तो हमको इस तरह से सजाना पड़ेगा। सबसे पहले आएगा तनामी, है ना, फिर आएगा सैंडी नॉर्थ टू साउथ, फिर आएगा आपके गिब्सन, अभी मैं बताऊंगा आपको, फिर आएगा आपके सिम्पसन, फिर आएगा ग्रेट विक्टोरिया। अब देखो आप लोग ये कंफ्यूज हो जाते हो, बहुत सारे बच्चे भी, मैं भी पढ़ता था जब मैं भी कंफ्यूजन हो जाता था कि पहले इसको याद करो फिर इसको याद करो। तो देखो कुछ ही नहीं है, अपन इसको याद कर रहे हैं ना, इससे बढ़िया ना कि अपन इसी क्रम में याद कर लें पूरे। Tanami, Sandy, Gibson, Simpson, Great Victoria. Tanami, Sandy, Gibson. Herschelle Gibbs था ना एक साउथ अफ्रीका का जो क्रिकेटर था, मैंने तो इसको हर्षल गिब्स के नाम से याद कर लिया, गिब्सन। तनामी तो एक, ये देखो मैं आपको बताऊं, तस्मानिया द्वीप है, मैप में देखते हैं हम लोग सीधा तनामी, ठीक है। तनामी के बाद ये आ गया सैंडी, है ना, सैंडी के बाद कौन सा आ गया आपका गिब्सन, दिख रहा है कहीं गिब्सन, ये देखो गिब्सन। तनामी के बाद ये देखो ऐसे चल रहा है, तनामी, सैंडी और गिब्सन, है ना, तनामी, सैंडी और गिब्सन। अब इधर देखो इसके बराबर में सिम्पसन, कौन सा है, सिम्पसन का डेजर्ट आ गया। और यहाँ देखो ग्रेट विक्टोरिया आ जाएगा, कहाँ आ गया ग्रेट विक्टोरिया, ये आ गया। आगे समझ में? तो ये देखो तनामी डेजर्ट, ग्रेट सैंडी का डेजर्ट, गिब्सन का डेजर्ट, सिम्पसन डेजर्ट और ग्रेट विक्टोरिया का डेजर्ट, ठीक है। तो अपन इसी क्रम में इनको याद कर लेंगे। आगे समझ में? नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट चलते हैं, हम बात करते हैं आगे की नदियों के बारे में, हम बात करते हैं, चर्चा करते हैं नदियों के बारे में। ये लिखो नदियां। ऑस्ट्रेलिया में मरे और डार्लिंग दो महत्वपूर्ण नदियां हैं। कौन कौन सी? मरे और डार्लिंग दो महत्वपूर्ण नदियां हैं। ये दोनों ग्रेट ऑस्ट्रेलिया वाइट में गिरती है। लिखो इसमें प्रमुख नदी में, प्रमुख नदी कौन कौन सी है? मरे व डार्लिंग। कौन सी वाली डार्लिंग है ना, बोल मत देना किसी को डार्लिंग, पिटाई हो जाएगी नहीं तो, लड़कों को कह रहा हूँ विशेषकर। यह दोनों ग्रेट ऑस्ट्रेलिया वाइट में गिरती है। ये दोनों नदी कहाँ गिरती है? सबसे महत्वपूर्ण नदी, नदियां और भी है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण की बात हम बात करें तो मरे और डार्लिंग नदियां हैं, जो कि आपके ग्रेट ऑस्ट्रेलिया बाइट में गिरती है। अपने जैसे बंगाल खाड़ी है ना, उसी तरह से यहाँ पे ग्रेट ऑस्ट्रेलिया बाइट है। देखो मरे और डार्लिंग नदियों के बारे में बात करते हैं। ये डार्लिंग नदी, ठीक है, दिख रही है आपको, है ना, ये रही मरे। तो मरे और डार्लिंग नदी है जो आपके इसमें गिरती है, इसमें ग्रेट ऑस्ट्रेलियन वाइट में गिरती है, इस जगह पे। ये ग्रेट ऑस्ट्रेलियन वाइट कहलाता है, है ना। तो ये देखो, ये नदियाँ कहाँ से निकलती है? ग्रेट डिवाइडिंग रेंज से निकलती है। अब ग्रेट डिवाइडिंग रेंज से निकल के ये बहती है दक्षिण की ओर और आपके यहाँ पे गिर जाती है ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट, है ना। ये पूरा ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट कहलाता है, ठीक। और ये हो गया अपने desert, Tanami Sandy, Tanami Sandy Gibson, Tanami Sandy Gibson, Simpson, Great Victoria, ठीक है। तनामी सैंडी गिब्सन, है ना, सिम्पसन और ग्रेट विक्टोरिया। ओके, आगे समझ में, है ना। यह एक यहाँ पे झील मिलती है, उस झील का नाम है आयर झील। कौन सी झील मिलती है? आयर झील। आयर झील क्या है? सबसे गहरी झील है, समुद्र तल से 12 मीटर नीचे। कहाँ है? आयर झील है समुद्र तल से 12 मीटर नीचे, मतलब सबसे गहरी झील है। अब किसी को दिख रहा है यहाँ पे मैप में? मैं बताता हूँ। ये देखो लेक ऑफ आयर, ये है ब्लैक ब्लैक, ये आयर झील है। ब्लैक क्यों है ये? क्योंकि गहरी है ना, इस कारण इसको ब्लैक देखा रखा है मानचित्र के अंदर, है ना। नेक्स्ट फैक्ट लिख लो आप कि यहाँ पर ऐसे लिख लो, आयर झील ऑस्ट्रेलिया की सबसे गहरी झील, सबसे गहरी झील कितनी? समुद्र तल से 12 मीटर नीचे, 12 मीटर डाउन, ठीक है। नेक्स्ट लिखो, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत नाम भी सुना होगा आपने, Great Barrier Reef. Great Barrier Reef, इसके बारे में लिख लो, उसके बाद अपन चर्चा करेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण है ये, पूरी दुनिया में फेमस है ऑस्ट्रेलिया ग्रेट बैरियर रीफ। क्यों है अभी हम बात करते हैं। इसमें लिखो क्वींसलैंड राज्य के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में, उत्तर पूर्वी तट के, उत्तर पूर्वी तट के साथ साथ, क्वींसलैंड राज्य के उत्तर पूर्वी तट के साथ साथ एक प्रवाल भित्ति है। क्या है? एक प्रवाल भित्ति है। तो ग्रेट बैरियर रीफ क्या है? Mostly mainly great barrier reef है प्रवाल भित्ति, प्रवालों की दीवार, प्रवालों की दीवार है ना, जिसे है ना ग्रेट बैरियर रीफ कहा जाता है। इसकी लंबाई 1900 किलोमीटर है। कितनी है? 1900 किलोमीटर। देखो कितनी लंबी है ये, 1900 किलोमीटर है। ठीक है। यह विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति है। अब प्रवाल क्या होते हैं ये हम चर्चा करेंगे अभी, है ना। प्रवाल भित्ति क्या होती है इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो लिख लो एक बार, प्रवाल भित्ति, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको समझ में आ जाएगा। प्रवाल की चट्टानें जो होती है ना, ये सब समझ में आ जाएगा। प्रवाल क्या होते हैं? मूंगे होते हैं, मूंगे नाम सुना है ना, वो होते हैं प्रवालों के। लिखो इसमें क्या होते हैं प्रवाल भित्ति। प्रवालों के अस्थि पंजरों के विशाल जमाव से प्रवाल भित्ति बनती है, प्रवाल भित्ति बनती है। ठीक है। प्रवाल जो होते हैं छोटे छोटे समुद्री जीव होते हैं। प्रवाल क्या होते हैं? छोटे छोटे समुद्री जीव होते हैं। ठीक है। जो उष्णकटिबंधीय सागरों में, जो उष्णकटिबंधीय सागरों में चट्टानों से चिपके रहते हैं, चट्टानों से चिपके रहते हैं। क्या है? उष्णकटिबंधीय सागरों में चट्टानों से चिपके रहते हैं। ठीक है। अब देखो मैं बताता हूँ आपको क्या होते हैं प्रवाल, या आप <coughs> सॉरी, देखो प्रवाल के बारे में हमने चर्चा कर ली, क्या होते हैं प्रवाल, इसको लिख लो। अब मैं बताता हूँ क्या होते हैं मेनली प्रवाल। प्रवाल भित्ति क्या होती है, प्रवाल क्या होते हैं, ग्रेट बैरियर रीफ क्या है, मैं बताता हूँ आपको। ये देखो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में ये क्वींसलैंड है। कौन सी जगह है क्वींसलैंड? ये देखो इसमें दिखेगा फिजिकल में, पॉलिटिकल में, फिजिकल इसमें। तो ये जो है ना, ये द्वीप दिख रहे हैं ना आपको, ये छोटे छोटे द्वीप दिख रहे हैं, ये मोस्टली ग्रेट बैरियर रीफ कहलाते हैं। क्यों कहलाते हैं ये? क्योंकि ये प्रवालों के बने हुए हैं, प्रवालों की संरचना है, प्रवालों की भित्ति। तो प्रवाल क्या होते हैं मैं उसके बारे में चर्चा करता हूँ, आगे समझ में। ये ग्रेट बैरियर रीफ क्वींसलैंड के उत्तर पूर्वी में इस जगह पर फैला हुआ है, सबसे लंबा है। ठीक है। अब देखो प्रवाल क्या होते हैं मैं बताता हूँ आपको। प्रवाल क्या होते हैं, छोटे छोटे जीव होते हैं। अभी जो जीव होते हैं ना, ये अपने ये जो जब ये किस में रहते हैं, एक शेल में रहते हैं, है ना, शेल में रहते हैं। ये एक ऐसे बोल लो कि शेल, इनके ऊपर एक आवरण होता है, जीवों के ऊपर एक आवरण होता है। जब ये मरते हैं ना तो ये आवरण उन जहाँ पे ये रहते हैं ना वहाँ पे रह जाते हैं, मतलब चिपक जाते हैं। ये आवरण आपस में एक दूसरे के चिपक जाते हैं। तो इन चिपकने से ना संरचना बन जाती है, ठीक है, चट्टान निर्मित हो जाती है। बहुत संख्या में रहते हैं, बहुत संख्या में, तो इसलिए ये आपस में चिपक जाते हैं और वहाँ पे एक भित्ति रूपी संरचना बन जाती है, है ना। तो ऐसे कर करके ये भित्ति रूपी संरचना बन जाती है, इसलिए प्रवाल भित्ति कहते हैं। आगे समझ में, मतलब प्रवाल क्या होते हैं कि प्रवाल जीव होते हैं, उनके ऊपर एक संरचना बनी रहती है, ठीक है, आवरण रहता है। जब प्रवाल मरते हैं तो आपस में ये चिपक जाते हैं। क्या चिपक जाते हैं, इनका जो आवरण है आपस में चिपक जाते हैं। तो चिपकने से क्या होता है कि यह एक चट्टान रूपी संरचना बन जाती है, ठीक है। और ये प्रवालों के लिए जो आवश्यक दशाएं होती है ना, वो क्या होती है, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, मतलब जहाँ गर्मी भी पड़ती है और वहाँ पे जो टेम्परेचर लगभग होता है 35 डिग्री सेंटीग्रेड तक, है ना। तो यहाँ पर जो है आदर्श दशाएं मानी जाती है प्रवालों के जन्म को लेके। तो ऑस्ट्रेलिया में इस जगह पर क्या है कि ये आदर्श दशा अनुकूल पाई जाती है, तो इसलिए यहाँ पे सबसे ज़्यादा संख्या में प्रवाल पाए जाते हैं। और इसलिए प्रवाल भित्ति ग्रेट बैरियर रीफ ऑस्ट्रेलिया का पूरे दुनिया में फेमस है, क्योंकि सबसे बड़ा है। अब देखो नेक्स्ट लिखो great artesian basin. Great artesian basin ये क्या है? ग्रेट आर्टिजन बेसिन इस महाद्वीप के मध्य में निम्न भूमि मिलती है। क्या मिलती है? निम्न भूमि, मतलब ढला, मतलब निम्न भूमि मतलब निचली भूमि मिलती है, निम्न भूमि मिलती है, जिसमें असंख्य गहरे कुएं, जिसमें असंख्य गहरे कुएं खोदे गए हैं, असंख्य गहरे कुएं खोदे गए हैं, जिनमें अपने आप या स्वतः ही बड़े वेग के साथ, मतलब बहुत तेजी से पानी निकलता है, पानी निकलता है। यह आर्टिजन बेसिन, यह आर्टिजन वेल या हिंदी में बोले तो उत्सृत कूप कहलाते हैं। आया समझ में? अपने अमेरिका में पढ़ा था ना ओल्ड फुल फेथफुल गीजर, वहां से गर्म पानी निकलता है, ठीक है। इसी तरह से ऑस्ट्रेलिया में निम्न भूमि का क्षेत्र पाया जाता है। तो निम्न भूमि का क्षेत्र में अगर थोड़ा सा भी आप गड्ढा कर दोगे ना तो पानी बाहर आ जाएगा, तो पानी बाहर आएगा, बड़े वेग के साथ पानी बाहर आएगा। तो इस जो क्षेत्र है ना, ये देखो मैं आपको मैप में बताता हूँ, ये आपको मैं बताता हूँ मैप के अंदर ग्रेट आर्टिजन बेसिन, ये देखो ये रहा। इस जो क्षेत्र है ना ये निम्न क्षेत्र है, तो निम्न क्षेत्र है तो यहाँ पे अगर गड्ढा खोदोगे थोड़ा सा भी तो पानी बाहर आएगा बड़े वेग के साथ। इस क्षेत्र को आर्टिजन बेसिन कहते हैं ना। आगे समझ में? अब लिखो घास के मैदान, घास के मैदान, घास के मैदानों के बारे में हम चर्चा करें तो ऑस्ट्रेलिया में शुष्क भागों में उगने वाली घास दो प्रकार की पाए जाते हैं। शुष्क भागों में उगने वाली घास दो प्रकार की पाई जाती है, है ना। कौन कौन सी पाई जाती है? एक तो होती है शीतोष्ण कटिबंधीय और एक होती है उष्ण कटिबंधीय। हम बात करते हैं पहले उष्ण कटिबंधीय घास के मैदानों की। उष्ण कटिबंधीय घास के मैदान, है ना, घास के मैदान, इनको क्या कहा जाता है? सवाना, सवाना, है ना। दूसरा लिखो शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान, शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान, है ना। इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है आपके डाउन्स। उस मतलब ऑस्ट्रेलिया में दो तरह के घास के दो प्रकार, ऐसे लिख लो, दो प्रकार के, उष्ण कटिबंधीय और शीतोष्ण कटिबंधीय। तो शीतोष्ण कटिबंधीय और उष्ण कटिबंधीय, है ना। उष्ण कटिबंधीय को तो क्या कहा जाता है? सवाना, और शीतोष्ण कटिबंधीय को क्या कहा जाता है? डाउन्स। आगे समझ में? नेक्स्ट लिखो, यहाँ पर यूकेलिप्टस, यूकेलिप्टस के पेड़ मिलते हैं, यूकेलिप्टस के पेड़ मिलते हैं, है ना। इसे ऑस्ट्रेलिया की पार्क भूमि भी कहा जाता है, पार्क भूमि, ऑस्ट्रेलिया की पार्क भूमि कहा जाता है। आगे समझ में? मतलब यूकेलिप्टस के पेड़ मिलते हैं ना, उस क्षेत्र को यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की पार्क भूमि कहा जाता है, ठीक। यहाँ पर बहुत सारे पशु भी पाए जाते हैं। कौन कौन से पशु होते हैं उसके बारे में मैं बताता हूँ आपको।
इतना ऐसा पूछा नहीं जाएगा, लेकिन फिर भी अपन देखें तो जैसे मैंने कल बताया था एक एमू, ये शतुरमुर्ग की प्रजाति का है, शतुरमुर्ग की प्रजाति है ना। दूसरा देखो, हमें बात करूं आपको कोकाबर्रा, कोकाबर्रा, कोकाबर्रा क्या है? ये विचित्र हंसी हंसने वाला जानवर है, विचित्र हंसी हंसता है ये। एक आपके सबसे फेमस ऑस्ट्रेलिया का आपको ध्यान होगा क्या, कंगारू, ठीक है। एक नाम है लायर बर्ड, लायर बर्ड, ये एक पक्षी है, ये क्या करता है? नकल करता है, नकलची पक्षी भी बोलते हैं इसको, नकलची पक्षी, नकल करने वाला। इसकी कंगारू की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया को लैंड ऑफ कंगारू भी कहा जाता है, लैंड ऑफ कंगारू, कंगारू की भूमि। ये राष्ट्रीय पक्षी है यहाँ का, राष्ट्रीय प्रतीक है, सॉरी राष्ट्रीय प्रतीक है। आगे समझ में हम बात करते हैं जल संधि के बारे में। कौन कौन सी जल संधि है? ऑस्ट्रेलिया और पापुआ न्यू गिनी के मध्य। वो ऑस्ट्रेलिया, अभी नक्शे में देखेंगे, देखो पूरा खेल ही नक्शे का, वर्ल्ड geography का। अगर geography पढ़नी है ना तो पूरा नक्शे से पढ़ो, चाहे इंडियन geography पढ़ रहे हो चाहे राजस्थान की geography पढ़ रहे हो, तो क्या चीज़ें रिमेम्बर रहती है। ऑस्ट्रेलिया व पापुआ न्यू गिनी, न्यू गिनी के मध्य जल संधि है, उसका क्या नाम है? मध्य जल संधि, उसका नाम है टोरस जल संधि, टोरस जल संधि, है ना। अब एक और है तस्मानिया द्वीप जल संधि, क्या है? हमने पिछली क्लास में पढ़ ली थी। तस्मानिया द्वीप व ऑस्ट्रेलिया के मध्य, यहाँ कौन सी जल संधि है? इसका नाम है वास जल संधि। देखो मैं समझाता हूँ, ऊपर देखो, इसमें साफ नहीं दिख रहा, इसमें दिखेगा, इसमें भी दिख रहा है, चलो इसमें भी बताता हूँ। ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप हो गया, ठीक है, ये पापुआ न्यू गिनी हो गया, तो इसके मध्य जल संधि है, है ना। तो ये देखो टोरस जल संधि, आ गया समझ में। अब देखो नीचे चलो, ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया द्वीप ये रहा, तस्मानिया ये रहा ना, तो इसके मध्य कौन सी है? वास जल संधि दिख गई।
जल संधि क्या होती है कि इधर से किसी को इधर जाना है तो जाने के लिए बीच में रास्ता है, है ना, जल संधि हो रही है, दोनों इधर के जल को इधर से मिलाने वाला। संधि का मतलब क्या, मिलाना, किसको मिलाना है, जल को, इस तरफ के जल को इधर मिलाना है, तो संधि हो रखी है, ठीक है। तो इन दोनों को अलग कर रही है और साउथ ओशन और तस्मानिया सागर को जोड़ रही है, ठीक है। तो ये हो गया आपकी जल संधि। प्रैक्टिकली है पूरा आपके साइंस की तरह geography. तो हम बात करें कृषि की, कृषि में देखो गेहूं के बारे में बात करें तो गेहूं यहाँ का महत्वपूर्ण खाद्यान्न है, मतलब गेहूं की यहाँ पे खेती होती है बहुत अच्छी तरह से, खाद्यान्न है, ठीक है। सर्वाधिक उत्पादन कहाँ पे होता है? गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन होता है आपके न्यू साउथ वेल्स में, न्यू साउथ वेल्स, ठीक है। गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन होता है न्यू साउथ वेल्स में, ठीक। हम बात करते हैं पशुपालन। पशुपालन की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया पशुपालन के लिए विश्व में प्रसिद्ध है। यहाँ पर 1/3 भेड़ें ऑस्ट्रेलिया में मिलती है। विश्व की मतलब 1/3 भेड़ें। पशुपालन में लिखो विश्व की एक तिहाई भेड़ें ऑस्ट्रेलिया में मिलती है। यहाँ की भेड़ भी फेमस है, उसका क्या नाम है, पढ़ा होगा आप लोगों ने, क्या नाम है उसका? मेरिनो। अभी हम बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया में कहाँ पे सबसे ज़्यादा भेड़ पाली जाती है? मरे व डार्लिंग नदियों के मध्य, नदियों के क्षेत्रों में, ऐसे लिखो, मरे व डार्लिंग नदियों के क्षेत्रों में सर्वाधिक भेड़ पाई जाती है, पाई जाती है, ठीक है। यहाँ मेरिनो भेड़ पाली जाती है जो विश्व की सबसे अच्छी नस्ल मानी जाती है, है ना। कौन सी भेड़ पाई जाती है, इसमें से लिखो सीधा, विश्व की सर्वश्रेष्ठ नस्ल मेरिनो पाई जाती है, दोनों चीज़ क्लियर हो गई। मेरिनो वहाँ पाई जाती है और विश्व की सबसे भेड़ है मेरिनो, है ना। और भेड़ पालन केंद्रों पर काम करते हैं ना, भेड़ पालन केंद्रों मतलब भेड़ पालने के लिए केंद्र बना रखे हैं, भेड़ पालन केंद्रों पर काम करने वाले मजदूर हैं। काम मतलब भेड़ पालने के लिए मजदूरों को रखा रखा है, काम करने वाले मजदूरों को क्या कहा जाता है? जेकारू। क्या कहा जाता है? जेकारू। 2 नंबर में आ सकता है 100%। ठीक। अब भेड़ सर्वाधिक है और अच्छी किस्म की भेड़ है, तो सर्वाधिक ऊन का उत्पादन ऑस्ट्रेलिया से होता है। सर्वाधिक ऊन उत्पादन कहाँ से होता है? आपके ऑस्ट्रेलिया से होता है। आगे समझ में, सर्वाधिक ऊन उत्पादन ऑस्ट्रेलिया से होता है, है ना। अब भेड़ है, ऊन भी हो रहा है तो मांस भी होएगा, ऑब्वियसली बात है, भेड़ का मांस, मांस का सर्वाधिक उत्पादन ये कहाँ से होता है? ऑस्ट्रेलिया में एक क्वींसलैंड जगह है, बताया था ना आपको, क्वींसलैंड, क्वींसलैंड राज्य, क्वींसलैंड राज्य से जो है आपके मांस का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। हो गया कृषि। अब हम बात करते हैं खनिज के बारे में, है ना। खनिज के बारे में लिखो, ऑस्ट्रेलिया खनिज संसाधनों का भी मतलब बहुत आयात पाया जाता है, यहाँ पे खनिज बहुत पाए जाते हैं, है ना। हम बात करें सोना मिलता है ऑस्ट्रेलिया में सबसे ज़्यादा। सोना कहाँ से मिलता है? पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया और विक्टोरिया। यहाँ पे खाने, कौन से खाने दोनों जगह, एक तो है कालगुल्ली, नाम सुना होगा आपने, कालगुल्ली व कुलगार्डी। कालगुल्ली व कुलगार्डी दोनों खाने हैं। इन्हें स्वर्ण नगरी भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्वर्ण नगरी, है ना। New South Wales, New South Wales से क्या मिलता है? कोयला। क्या मिलता है न्यू साउथ वेल्स से? कोयला, है ना। और पिलबरा एक जगह है यहाँ पे, पिलबरा, यहाँ से क्या मिलता है? लोहा, ठीक है। बोकन हिल, बोकन हिल व माउंट ईसा, माउंट ईसा, यहाँ से क्या मिलता है? सीसा जस्ता, ठीक है। तो अब देखो कालगुड्डी और कुलगार्डी से क्या मिलता है? सोना मिलता है, ठीक। न्यू साउथ वेल्स से क्या मिलता है आपको? कोयला। पिलबरा से क्या मिलता है? लोहा। बोकन हिल और माउंट ईसा से क्या मिलता है? सीसा जस्ता, है ना। एक चीज और लिखो इसमें, एलिस स्प्रिंग, Alice Spring, Alice Spring से क्या मिलता है? तेल व प्राकृतिक गैस। ये ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्राकृतिक गैस एलिस स्प्रिंग। पूछेंगे सीधा सा कि तेल का प्राकृतिक क्षेत्र एलिस स्प्रिंग कहाँ पे है, तो ये ऑस्ट्रेलिया में है, ठीक है, ये है ना। बॉक्साइट व यूरेनियम का उत्पादन में, बॉक्साइट व यूरेनियम के उत्पादन में प्रथम पर फर्स्ट स्थान है ऑस्ट्रेलिया का। मतलब बॉक्साइट और यूरेनियम में आपके फर्स्ट स्थान में आता है, सबसे बड़ा उत्पादक है, है ना, ये है। नेक्स्ट चलें आगे खनिज का समझ में। अब देखो अन्य फैक्ट के बारे में हम जानकारी करते हैं। अन्य फैक्ट में हम लिखते हैं कि यहाँ पे जो ऑस्ट्रेलिया के अधिकांश उद्योग है ना, अधिकांश उद्योग दो शहरों में है, दो राज्यों में। कौन कौन से राज्य हैं वो? एक तो है आपके विक्टोरिया, और एक है आपके New South Wales, New South Wales, है ना। ऑस्ट्रेलिया में जो अधिकांश उद्योग हैं यहाँ पे हैं विक्टोरिया और न्यू साउथ वेल्स। तो यहाँ के मूल निवासियों को, है ना, विक्टोरिया और साउथ वेल्स में है ना अधिकांश उद्योग। अब लिखो यहाँ के जो मूल निवासी है ना, मूल निवासी, इनको क्या कहा जाता है? इनको कहा जाता है एबोरिजिनल। एबोरिजिनल इनके मूल निवासियों को कहा जाता है। कहाँ के? ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी। अच्छा, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? कोई कमेंट करके बताएगा? ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है आपके कैनबरा, ऐसे ही बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? कैनबरा। एक यहाँ पे है पार महाद्वीप रेल मार्ग, पार महाद्वीप रेल मार्ग। पार महाद्वीप रेल मार्ग का क्या मतलब है? देखो ये है एक रेल मार्ग, है ना, तो ये एक ही मात्र रेल मार्ग है, एकमात्र ऑस्ट्रेलिया में एकमात्र रेल मार्ग, केवल एकमात्र रेल मार्ग है ना। और ये कहाँ से कहाँ तक जाता है? ये जाता है सिडनी से पर्थ तक, है ना। और ये कितना लंबा है? ये है 4000 किलोमीटर लंबा, देखो अब सिडनी कहाँ है और पर्थ कहाँ है, मतलब ये पश्चिम से पूर्व की ओर जाता है या पूर्व से पश्चिम की ओर जाता है, एक ही बात है। अब आप देखो सिडनी से पर्थ तक जाता है। अब यहाँ पे देखो सिडनी कहाँ है, ये रहा आपका सिडनी, और पर्थ कहाँ है, पर्थ ये देखो यहाँ से जाती गाड़ी जाती गाड़ी जाती गाड़ी जाती, और ये आपके पर्थ। तो 4000 किलोमीटर बताओ एक ही रेल मार्ग है यहाँ पे। और इसका जो नाम है वो क्या है, पार महाद्वीप, मतलब महाद्वीप को भी पार करके जा रहा है, पूरा महाद्वीप को बीचों बीच से निकल रहा है, एक दिशा से दूसरी दिशा में जा रहा है। आगे समझ में, इसे पार महाद्वीप कहा जाता है। ठीक, ये हो गया ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप कंप्लीट। अब ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में एक देश है, उसका नाम है आपके न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड। ठीक है, इसके बारे में करते हैं चर्चा, फिर हो जाएगा ये खत्म। ठीक है, इसके बारे में करते हैं चर्चा। न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड को क्या कहा जाता है, दक्षिण का ब्रिटेन। उपनाम पेन वही सही है क्या, इसको कहते हैं दक्षिण का ब्रिटेन। पेन चेंज ही कर लेता हूँ वापस से ना, इससे लिखो क्या, ब्लू से, दक्षिण का ब्रिटेन। अब देखो यह दो प्रमुख द्वीपों का देश है जो ऑस्ट्रेलिया से लगभग लगभग आप 2000 किलोमीटर की दूरी पर है, है ना। यह है मोटा हो गया ये तो, यह दो प्रमुख द्वीपों का, यह दो प्रमुख द्वीपों का देश है, प्रमुख द्वीपों का देश है, है ना। इन दोनों द्वीपों के मध्य लिखो, दोनों द्वीपों के मध्य कौन सी जल संधि है, कुक जल संधि, कुक जल संधि। अभी बात करते हैं, कुक जल संधि है। ठीक है, नेक्स्ट लिखो दक्षिण आल्प्स। ध्यान रखना आल्प्स कहाँ है, यूरोप में, और दक्षिण आल्प्स कहाँ है, ऑस्ट्रेलिया के न्यूजीलैंड में। दक्षिण आल्प्स यहाँ का पर्वत है, है ना, जो कि कहाँ स्थित है, दो द्वीप है ना, तो दक्षिणी द्वीप पर स्थित है, दक्षिणी द्वीप पर स्थित है। कहाँ स्थित है, दक्षिणी द्वीप पर। इसकी सर्वोच्च चोटी, इसकी सर्वोच्च चोटी क्या नाम है इसका? सर्वोच्च चोटी का नाम है माउंट कुक। अब देखो माउंट कुक और कुक जल संधि, समझ में आ गया? तो जल संधि का नाम क्या है? कुक। और पर्वत का चोटी का नाम क्या है? कुक, माउंट कुक, है ना। और यहाँ की जो प्रमुख नदी है ना, नदी लिख लो वेकाटो, संक्रांत में बोलते हैं ना वो काटा, तो ये है वो वेकाटो, ठीक है। अभी मैं एक सारी चीजें बताऊंगा आपको मैप में। लिखो यहाँ पे जो उपजाऊ मैदान है, उपजाऊ मैदान, न्यूजीलैंड के उपजाऊ मैदान को क्या कहा जाता है? कैंटबरी का मैदान, कैंटरबरी मैदान, उपजाऊ मैदान को, ठीक। और न्यूजीलैंड क्या है? दुग्ध उत्पादन में सबसे बड़ा निर्यातक है, दुग्ध उत्पादन में सबसे बड़ा निर्यातक कौन है? न्यूजीलैंड। डेयरी उद्योग है यहाँ पे बहुत ज़्यादा, सबसे बड़ा निर्यातक, निर्यातक। समझ में तो आ ही रहा है आपको लिखा हुआ है ना। और यहाँ के जो मूल निवासी है, मूल निवासी ऑस्ट्रेलिया के क्या थे, उनको क्या कहा जाता था? एबोरिजिनल। और यहाँ के निवासियों को क्या कहा जाता है? माओरी। क्या कहा जाता है? माओरी, है ना। न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है? ऑस्ट्रेलिया की क्या थी? कैनबरा। और यहाँ की जो राजधानी है आपके न्यूजीलैंड की, उसका नाम है आपके क्या है बताओ? वेलिंगटन, वेलिंगटन। अब इसके बारे में लिखो कि विश्व की दक्षिणतम राजधानी, मतलब सबसे नीचे वाली राजधानी, सबसे दक्षिण में राजधानी है ना। और यहाँ का जो पक्षी है, बहुत फेमस पक्षी है, उसका नाम है कीवी। कीवी एक फल भी आता है ना, कब खाया जाता है कीवी फल? जब आपकी प्लेटलेट्स डाउन होती है, मलेरिया हो जाता है, सॉरी डेंगू हो जाता है जब, ठीक है। न्यूजीलैंड के एक बारे में एक चीज़ भी लिख लेते हैं अपन, इसको अन्य फैक्ट, इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है पूर्व का इंग्लैंड। क्या कहा जाता है? पूर्व का इंग्लैंड। न्यूजीलैंड को क्या कहा जाता है? पूर्व का इंग्लैंड, ठीक है। अब देखो मैं आपको इसमें न्यूजीलैंड के बारे में चर्चा करा देता हूँ।
ये न्यूजीलैंड दो द्वीपों से मिलके बना हुआ है, नॉर्थ आइसलैंड, साउथ आइसलैंड, दो द्वीप हो गए। इन दोनों के बीच में संधि है, उसका नाम है कुक स्ट्रेट, ठीक है, और कुक स्ट्रेट है। अब यहाँ पे जो फिजिकल में चलते हैं, यहाँ पे जो है ना पहाड़ पाया जाता है, पर्वतमाला, वो है आल्पस। आल्पस कहाँ है? साउथ वाले द्वीप पे, है ना। और यहाँ की सबसे ऊंची चोटी क्या है? क्या है? माउंट कुक, ये रही, आगे समझ में, माउंट कुक। यहाँ के मैदानों को कैंटरबरी कहा जाता है। वेलिंगटन यहाँ की राजधानी और बंदरगाह भी है, ठीक। और इसको पूर्व का ब्रिटेन कहा जाता है। वेलिंगटन को सबसे दक्षिणतम राजधानी कहा जाता है। तो ये हो गया आपका ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप कंप्लीट। इसमें ऑस्ट्रेलिया हो गया, आपके न्यूजीलैंड हो गया, और आपके वो जो है आपके मरुस्थल हो गए, खनिज हो गए, ठीक है। तो ये हो गया अपना ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप कंप्लीट। और अब हमारे हो गए देखो नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका और हो गया अब ऑस्ट्रेलिया। अब कल हम कुछ नया स्टार्ट करेंगे, अफ्रीका कर देंगे या फिर हम अंटार्कटिका पढ़ लेंगे, कुछ भी पढ़ लेंगे, है ना। तो कमेंट करके आप बता देना अगर आपको कुछ पहले कौन सा पढ़ना है। और ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों को भी कहना सब्सक्राइब करने के लिए, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करो, लाइक करो, कमेंट करो और बताइए कि किस तरह से मैं आपकी और हेल्प कर सकता हूँ एग्ज़ाम को पास करने के लिए। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद।